Hello friends, smart work YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जब भी आप लोग ccs university के अंदर कोई भी कोर्स करते हैं तो उस कोर्स को करने से पहले आपको CCSU की वेबसाइट पर अपने कोर्स का रजिस्ट्रेशन करना होता है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको यह बताएंगे, अगर आप LLB 3 ईयर का रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं और अपने फॉर्म को भी सबमिट कर चुके हैं, लेकिन आप अपना फाइनल प्रिंट निकालना भूल जाते हैं, तो उसे आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसे आप घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। चलते हैं वीडियो की तरफ। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन का मेन ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और आप यहाँ सर्च बार में सर्च करेंगे CCSU web. Friends, mobile phone की डिस्प्ले छोटी होने के कारण आपको यहाँ पर अच्छे तरीके से समझ नहीं आ पाएगा, इसलिए मैं अपने मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले को रोटेट कर लेता हूँ, जिससे आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा। फ्रेंड्स, वेबसाइट का लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट CCSU की वेबसाइट पर जा सकते हैं। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे फर्स्ट लिंक दिया हुआ है CCSU web, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ एडमिशन पोर्टल पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको दिया हुआ है एप्लीकेंट लॉगिन, आप इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पे आपको सबसे पहले देखने के लिए मिलता है यूनिफाइड लॉगिन। फ्रेंड्स, जब आपने LLB का रजिस्ट्रेशन किया था तो आपको वहाँ पर यूज़र आईडी और पासवर्ड मिलते हैं। सेम यही यूज़र आईडी पासवर्ड आप यहाँ पर डाल लेंगे। फ्रेंड्स, यूज़र आईडी डाल देने के बाद नीचे आपको पासवर्ड दिया हुआ है, सेम वही पासवर्ड आप यहाँ नीचे डाल लेंगे। पासवर्ड को डाल देने के बाद फ्रेंड्स, नीचे आपको कैप्चर कोड दिया हुआ है, सेम यही कैप्चर कोड आप यहाँ नीचे एंटर कैप्चर कोड में डाल लेंगे। अगर किसी वजह से आपको कैप्चर कोड समझ नहीं आता है तो आप यहाँ साइड में क्लिक कर देंगे, जिससे आपका एक नया कैप्चर कोड जनरेट हो जाएगा और आपको कैप्चर कोड समझ आ जाने पर आप यहाँ नीचे अपना कैप्चर कोड डाल लेंगे।
कैप्चर कोड डाल देने के बाद आप यहाँ लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड्स, जिस किसी का भी आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, साइड में आपको यहाँ पर उसका नाम शो हो जाएगा, जिसमें पूरा लिखा होगा वेलकम और उसका नेम, जो भी उसका पूरा नेम है। उसके बाद आप यहाँ नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पे आपको दिया हुआ है डाउनलोड एप्लीकेशन, आवेदन पत्र डाउनलोड, आप इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको नीचे हाईलाइट किया हुआ है डाउनलोड एप्लीकेशन एस Pdf, आप इस पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे डाउनलोड हो जाने के बाद में आपको यहाँ पर एक पॉपअप मैसेज शो होगा। जिस सॉफ्टवेयर में भी आप इस पीडीएफ को ओपन करके देखना चाहते हैं, यहाँ पर आप उस सॉफ्टवेयर को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं गूगल ड्राइव में ओपन करके देखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ गूगल ड्राइव पर क्लिक कर देता हूँ। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने CCS registration form को डाउनलोड कर सकते हैं। इसे आप नीचे तक देख भी सकते हैं कि यह पूरा फॉर्म डाउनलोड हुआ है या नहीं। यहाँ पर आपको वह पूरी डिटेल मिल जाती है जो भी आपने रजिस्ट्रेशन करते समय पूरी डिटेल फाइल की हुई थी। फ्रेंड्स, अगर आपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म का प्रिंट आउट नहीं निकलवाया है तो आप इसका प्रिंट आउट निकलवा के रख लीजिएगा, क्योंकि जब आपका एडमिशन होगा किसी भी कॉलेज के अंदर तो सबसे पहले आपका यह रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपसे मांगा जाता है। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स, अगर आपको अभी भी कोई प्रॉब्लम आती है अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म डाउनलोड करने में तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है, हम आपको पूरा सल्यूशन देंगे। और अगर आप हमें कोई पर्सनली बात बताना चाहते हैं जिससे आप कमेंट बॉक्स में शेयर नहीं करना चाहते, तो वीडियो की साइड में हमने आपको यहाँ पर हेल्प मेल दी हुई है smart taxing zero one zero one at the rate Gmail dot com. आप इस पर भी हमें मेल करके बता सकते हैं कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है, हम आपको मेल पर भी पूरा सल्यूशन देंगे। मिलते हैं एक ऐसी नई अच्छी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।